साथियों नमस्कार। अक्सर हमारे पशुपालक भाइयों के साथ समस्या रहती है कि जो ही गाय बच्चा देती है उस समय या तो बच्चा देने के एक दो दिन पहले या एक दो दिन बाद में थनों में बहुत ज़्यादा सूजन आ जाती है और इस सूजन की वजह से उसका उठना बैठना भी बड़ा मुश्किल हो जाता है। कई प्रकार की तकलीफ़ें गाय को भी होती है तो हमें भी सहन करनी पड़ती है। तो ऐसी कंडीशन जब भी हो, यानी कि थनों में अगर सूजन हो तो जस्ट बच्चा देने के बाद अक्सर होता क्या है कि सेकंड डे ये सूजन अपने आप कम हो जाती है। कई पशुपालक भाई जो है गर्म पानी से धोते करते हैं तो अपने आप कम हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन सेकंड डे भी अगर सूजन कम ना हो, वो स्थिति फिर ख़राब हो सकती है, अंदर कोई ना कोई इन्फेक्शन हो सकता है या किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो सकती है। अगर सूजन है तो थन में से जब हम दूध निकाल रहे हैं, दूध सही आ रहा है और सूजन है, इसका मतलब कोई एडिमा वगैरह की तकलीफ हो सकती है, या फिर मान लीजिए दूध में खून आ रहा है या चितड़े आ रहे हैं, उस स्थिति में तो हमें तुरंत थनैला रोग का इलाज कराना होगा। थनैला रोग के लिए हमने अलग अलग वीडियोस बनाए थे जो video में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप ज़रूर देख लेना। लेकिन अगर दूध सही आ रहा है और सूजन है तो हमें एक ऐसा यूनिक फॉर्मूला इस्तेमाल करना है जो कि बहुत ही शानदार रिजल्ट वाला है। आज मैं आपको इस video में बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, video शुरू करने से पहले मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप हमारे इस चैनल को इतना लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आइए video शुरू करते हैं। साथियों, मैं जो आपको नुस्खा बताने जा रहा हूं उसमें हमें दो चीज़ें लेनी है। पहला एक नुस्खा जो है वो हमें तैयार करना है पेट में देने के लिए, और दूसरे वाला जो नुस्खा है वो है सिर्फ ऊपर लगाने के लिए। यानी दोनों प्रकार के जो तरीके हैं वो हमें इस्तेमाल करने हैं सूजन को दूर करने के लिए। एक थनों पे लगाना है, अप्लाई करना है, तो दूसरा हमें पेट के अंदर देना है। देखिए, जो अप्लाई करने वाला नुस्खा है वो हम ब्याने के पहले यानी बच्चा देने के पहले प्रसव पूर्व भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो पेट में देने वाला है वो हमें बच्चा देने के बाद ही इस्तेमाल करना है। क्योंकि होता क्या है, बच्चा देने से पहले जब तक डिलीवरी नहीं हो जाती उससे पहले ये पानी जो है वो ज़्यादा ज़्यादा भरता जाता है, कम होता नहीं है, कम होने की संभावनाएं कम रहती है। अगर हम कुछ देंगे तो उस कंडीशन में थनों में कई प्रकार की तकलीफें होने की संभावनाएं रहती है। तो लगाने वाला जो फॉर्मूला है वो आप पहले इस्तेमाल करें और बाद में लगाने वाला भी इस्तेमाल करना है बच्चा देने के बाद, तो हमें पेट में देने वाला भी इस्तेमाल करना है। यानी दोनों तरीके हमें बाद में इस्तेमाल करना है। देखिए तरीका क्या है, नुस्खा क्या है, उसे बनाने के लिए हमें चार चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी।
पहली जो चीज़ है वो है नींबू। कई भाई डरते हैं कि डिलीवरी के जस्ट बाद हम नींबू कैसे दें, क्यों दें, लेकिन होता क्या है, जब अगर सूजन आ रखी है तो हमें देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमें सिर्फ 200 ग्राम नींबू लेने हैं और उन नींबू की कुतरन कर लेनी है, या फिर 200 ग्राम नींबू का आप रस भी निकाल सकते हैं। अगर कुतरन गाय खाने में दिक्कत कर रही है तो आप रस भी निकाल सकते हैं। इसके अलावा 25 ग्राम हमें लेनी है हल्दी, 25 ग्राम हल्दी लेनी है जिसको कि हमें पाउडर बना लेना है। इसके अलावा 20 ग्राम हमें लेनी है काली मिर्च। ये तीनों जो है, हमने नींबू का रस ले लिया, हल्दी को पीस लिया, काली मिर्च को पीस लिया, इन तीनों को पीसने के बाद हम गुड़ में मिला करके इसे खिला सकते हैं। चौथी चीज़ हम गुड़ ले सकते हैं। डिलीवरी के जस्ट बाद गुड़ किसी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं करेगा। हमें 250 ग्राम गुड़ लेना है और इन तीनों चारों चीज़ों को गुड़ सहित मिला करके और देना है। ये एक दिन की डोज है। ऐसी ही डोज हमें 3 दिन तक देनी है, लगातार 3 दिन तक, दिन में एक ही बार दे दें, बहुत है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद बात करते हैं लगाने वाले नुस्खे की। देखिए, लगाने के लिए गाय में जो सबसे ज़्यादा रिजल्ट है वो है कपड़े जब हम धोते हैं उस समय उसमें हल्का सा नीला रंग देने के लिए हम नील मिलाते हैं, और पशुपालक भाई अच्छी तरीके से नील से परिचित है जो आप फोटो में देख रहे हैं। किसी भी कंपनी की कोई सी भी नील आप लेके आ जाएं और उस नील को पानी में घोल करके, यानी कि हमें एक घोल बना लेना है उसका, जैसे हम कलर के लिए करते हैं घोल, वैसा ही थोड़ा गाढ़ा बनाना है। इतना गाढ़ा बनाना है कि ना तो पपड़ी बने और ना ही वो नीचे उतरे, इतना सा घोल जो है वो बना करके और हमें उसके ऊपर लगाना है। एक रंग भी आ जाना चाहिए। तो ये घोल हमें दिन में एक बार लगाना है। सुबह दूध निकालने के बाद लगाएं तो शाम को दूध निकालने से पहले अच्छी तरीके से धो लें, और धोते समय भी ध्यान रखें कि नीम के पानी से धोएं। नीम के पत्तों को उबाल करके फिर उस पानी को ठंडा करके, पानी को छान करके उस पानी से थन को साफ करें। शाम के समय पूरे दिन उसे लगा रहने दें, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ पर भी पशु को बांधा जा रहा है प्लीज़ वहाँ पर साफ सफाई का पूरा ध्यान रखें। अगर ये नुस्खा आप 3 दिन तक करेंगे तो श्योरली जितनी भी सूजन है वो एकदम से दूर हो जाएगी।